एलो स्टुडेंट प्रिवेस वीडियो में हम लोगों ने 10 inverse x1 प्लस 10 inverse x2 अब टू 10 inverse xn उसका फॉर्मूला डिसकस किया था इस वीडियो में हम लोग एंथ टम का एडिशन और इंफाइनेट टम्स का एडिशन कैसे करते हैं वो डिसकस करेंगे फर्स्ट आप लोगों को कोई भी सिरीज एंट टम्स या तो इंफाइनेट टम्स में क्वेशन में गिवन है उसको आप लोग 10 inverse में कनवर्ट कर दो किस फंक्शन में कनवर्ट कर दो 10 inverse में उसके बाद आप लोग यहाँ पे डिनोमिनेटर में 1 सेट कर दो यहाँ पे 1 सेट हो जाने के बाद प्लस X इंटो Y यहाँ पे जो वैल्यू है उसको दो फेक्टर में डिवाइट कर दो और लास्ट में यहाँ पे उन दो फेक्टर का सब्स्ट्रेक्शन सेट कर दो इससे बेनिफिट क्या होगा यह पूरा फोर्मूला सेट हो जाएगा 10 inverse X माइनस 10 inverse Y और वन बाई वन सारे टम्स कैंसल होते जाएगे consecutive terms ओके फोर एक्जाम्पल एक एक्जाम्पल ट्राइ करते हैं ओके आपको फर्स्ट एक्जाम्पल 10 inverse 1 upon 1 plus X square sorry 10 inverse X square plus X plus 1 10 inverse 1 upon X square plus 3X plus 3 plus 10 inverse 1 upon X square plus 5X plus 7 अब टू एक्वेशन गिवन है आप लोगों को सबसे पहले तो मैंने क्या बोला कोई भी function में equation हो आप लोग उससे 10 inverse में convert कर दो यहाँ पे तो 10 inverse है given है उसके बाद numerator में 1 plus X into Y set कर दो ओके पहले हम 1 set करते हैं कैसे 10 inverse 1 plus यहाँ पे क्या होगा X square plus X ओके 1 set हो गया देखो 10 inverse 1 upon 3 को लिखो 2 plus 1 यहाँ यहाँ पे 1 plus X square plus 3X plus 2 ओके यहाँ भी 1 set हो गया plus 10 inverse 1 upon यहाँ पे 1 plus X square plus 5X X square plus 5X plus 6 plus up to end terms ओके उसके बाद आप लोगों को क्या करना है 1 plus इसको 2 factor में divide करना है 10 inverse और वो 2 factor always most of always तो नहीं most of consecutive होगे 1 plus इसको लिखो X plus 1 into X plus 10 inverse 1 upon 1 plus यहाँ पे 2 factor को नहीं से होगे X plus 2 X plus 1 plus 10 inverse 1 upon 1 plus यहाँ पे 2 factor X plus 3 X plus 2 plus up to end terms ओके फिर 1 plus XY 1 plus XY 1 plus XY अब numerator में आप लोगों को X minus Y set करना है ओके यानि आप लोग 1 को यहाँ पे ऐसे लिख सकते हो X plus 1 minus X देखो X X cancel हो जाएगा और फिर से 1 answer आजाएगा upon 1 plus X plus 1 into X plus 10 inverse यहाँ पे आप लोग सोचों क्या लिखेगे हम लोग X plus 2 X plus 1 यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं X plus 2 minus X plus 1 X X cancel 2 minus 1 1 set हो जाएगा 10 inverse यहाँ पे क्या होगा 1 upon 1 plus X plus 3 X plus 2 यहाँ पे लिखो X plus 3 minus X plus 2 अब टू लास्ट टम सोचो अब 10 inverse क्या होगा थर्ड में 3 and 2 है दिख रहा है ओके तो यहाँ पे 1 plus X plus N plus into X plus N minus 1 ओके यहसे आएगा ओके उपर आप लोग क्या लिख सकते हो X plus N minus X plus N minus 1 चेक कर ले ना 1 हो जाएगा ओके यहाँ पे आप फोर्मुला अपला होगा कौन सा फोर्मुला अपला होगा 10 inverse X minus Y upon 1 plus X Y का यहाँ पे 10 inverse X plus 1 minus 10 inverse X यहाँ पे क्या होगा 10 inverse X plus 2 minus 10 inverse X plus 1 यहाँ पे 10 inverse X plus 3 minus 10 inverse X plus 2 और यहाँ पे लास्टम अप्टू करके लास्टम क्या होगा 10 inverse X plus N minus 10 inverse X plus N minus 1 उससे जस्ट पहले का क्या होगा 10 inverse X plus N minus 1 minus 10 inverse X plus N minus 2 अब यह 10 inverse X plus 1 और यह कैंसल 2 वाला भी कैंसल यहाँ पे 3 भी कैंसल हो जाएगा यह भी कैंसल यह कैंसल यह कहाँ पे कैंसल होगा अगे के टम्स के साथ सबसे बड़ा टम्स नहीं कैंसल होगा 10 inverse X plus N 10 inverse X plus N और सबसे चोटा टम्स भी कैंसल नहीं होगा 10 inverse X ओके यहाँ से भी थोड़ा सिंप्लिफाई कर सकते हो इसको 10 inverse X minus Y का फॉर्मूला यहाँ भी अप्लाए वह सकता है 10 inverse X plus N minus X अपोन 1 plus X into X plus N ओके यहाँ पे 10 inverse N अपोन 1 plus X plus N into X ओके कॉपी ओके स्टुडेंट नेक्स क्वेशन पे बात करते है क्वेशन नमर्ट तू पे क्वेशन 2 10 inverse 1 by 3 10 inverse 1 by 3 plus 10 inverse 2 by 9 2 by 9 plus up to 10 inverse 2 raise to N minus 1 or 1 plus 1 plus 2 raise to 2 N minus 1 up to infinite ओके यहाँ पे Nth term नहीं है infinite terms है तो पहले तो आप लोग general form लिखो ओके इसका general form क्या होगा ऐसे sigma देखो सारे terms में आप लोगों को 10 inverse दीख रहा है यहाँ पे general form given ही है ओके नहीं होगा question में तो आप लोगों को लिखना है सोचना है क्या आएगा ओके general form क्या होगा 10 inverse 2 raise to R minus 1 1 plus 2 2 2 raise to 2R minus 1 ओके और R की value 1 to N देखो R is equals to 1 put कर दो first हो जाएगा R is equals to 2 put कर दो second terms आजाएगा ओके अब हम लोगों को यह सोचना है यह मैंने कितने terms का addition लिखा है sum लिखा है N terms का और मुझे कितने terms का चाहिए infinite terms का चाहिए यह मैंने यहाँ तक ही लिखा है infinite terms का sum आप लोग कैसे लिखा लोगे यहाँ पे आप लोग N की value tends to infinite कर दो मैंने क्या किया पहले N terms का sum लिख दिया उसके बाद N tends to क्या कर दिया infinite याने अब यह infinite terms का साम हो गया ओके अब सेट करते है देखो कैसे limit N tends to infinite N tends to infinite summation R is equals to 1 to N 10 inverse 1 प्लस 1 तो given है यहाँ पे इसको दो फेक्टर में divide करो ऐसे 2 rest to R into 2 rest to R minus 1 देखो यह addition हो जाएगा power में 2 rest to 2 R minus 1 ही हो जाएगा यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं 2 rest to R minus 2 rest to R minus 1 देखो उपर terms यह दोनों same है या नहीं है 2 rest to R minus 1 common यहाँ से 2 minus 1 ओके दोनों same ही है यह दोनों term same ही है ओके अब अब यह किसका formula हुआ limit n tends to infinite limit n tends to infinite summation r is equals to 1 to n अब यह formula हो गया 10 inverse 2 rest to R 10 inverse 2 rest to R minus 1 ओके summation remove कर दो limit n tends to infinite यहाँ पे क्या होगा पहले R is equals to 1 पूट कर दो 10 inverse 2 minus 10 inverse 1 फिर 2 पूट कर ओ R is equals to 10 inverse 2 पूट करने पर यहाँ पे 4 minus 10 inverse 2 3 पूट करने पर 10 inverse 8 minus 10 inverse क्या होगा 8 minus यहाँ पे 4 अब 2 10 inverse 2 raise to n minus 10 inverse 2 raise to n minus 1 ओके अब 2 cancel 4 cancel वैसे 8 भी cancel देखो आगे से एक term cancel नहीं हो रहा है तो पीछे से भी एक ही term cancel नहीं होगा अगर आगे से 2 terms cancel नहीं होते तो पीछे से भी 2 terms cancel नहीं होगे ओके यहाँ से यह cancel हो जाएगा और यह cancel नहीं होगा limit n tends to infinite 10 inverse 2 raise to n minus 10 inverse n 1 sorry limit remove कर दो 10 inverse 2 raise to infinite और constant की limit constant ही होती है यह constant number है 2 raise to infinite यानी क्या होगा infinite 10 inverse infinite minus 10 inverse 1 ओकी यहाँ पे 10 inverse infinite की value pi by 2 when tends to infinite यह tends to pi by 2 है और 10 inverse 1 की value pi by 4 यानी आपका answer आएगा pi by 4 copy okay student next question question 3 क्योट नवर्स क्योट नवर्स 1 square plus 3 by 4 plus क्योट नवर्स 2 square plus 3 by 4 क्योट नवर्स 3 square plus 3 by 4 up to infinite terms okay up to infinite terms okay general terms लिखो summation limit sorry क्योट नवर्स क्योट नवर्स okay देखो सारे terms में क्योट नवर्स है मैंने क्योट नवर्स लिख दिया फिर सारे terms में आप लोगों को ऐसे bracket नजर आ रहा है bracket कर दो फिर first term में one square second में two square third में three square यानि आर्थ terms में यहाँ पे r square फिर 3 by 4 constant value है वो change नहीं हो रही है यह आर्थ term लिख दिया मैंने okay r की value 1 to n लेकिन मुझे कहां तक का sum चाहिए limit n tends to infinite infinite तक sum चाहिए okay सबसे पहले मैंने क्या बोला था मुझे यहाँ पे cot inverse नहीं चाहिए 10 inverse चाहिए मुझे limit n tends to infinite n tends to infinite summation r is equals to 1 to n 10 inverse 1 upon r square plus 3 by 4 r square plus 3 by 4 okay आगे आप सोचो यहाँ पे मुझे 1 चाहिए limit n tends to infinite summation r is equals to 1 to n 10 inverse 1 upon यहाँ पे 1 चाहिए plus r square अब 1 कब सेट होगा यहाँ पे minus 1 by 4 लिख देता हूँ 1 minus 1 by 4 3 by 4 हो जाएगा ओके limit n tends to infinite limit n tends to infinite summation r is equals to 1 to n 10 inverse 1 upon 1 plus यहाँ पे क्या होगा r minus r plus half इसको दो फेक्टर में डिवाइड करो r plus half r minus half ओके अब 1 को हम क्या लिख सकते है r plus half minus r minus half ओके 1 आजाएगा देख लेना अब यहाँ से क्या होगा यह limit n tends to infinite summation r is equals to 1 to n formula अपलाई कर दो 10 inverse x minus y upon 1 plus xy का यानि 10 inverse यहाँ पे r plus half minus 10 inverse r minus half ओके sigma रिमू करदो limit n tends to infinite पहले 1 put करदो क्या होगा 10 inverse 3 by 2 minus 10 inverse half 1 put करने पर ओके अब 2 put कर दो 10 inverse 5 by 2 minus 10 inverse 3 by 2 ओके अब तो n put कर दो 10 inverse n plus half minus 10 inverse n minus half ओके 3 by 2 cancel 5 by 2 आगे cancel हो जाएगा यहाँ पे यहाँ पे सॉरी minus होगा वहाँ पे यह भी cancel हो जाएगा देखो आगे से 8 terms नहीं cancel हो रहा है तो पीछे से भी एक cancel नहीं होगा यह वाला ओके यहाँ पे limit n tends to infinite 10 inverse n plus half minus 10 inverse half ओके limit remove करो 10 inverse infinite plus half remove करो यानि n की जगा पे infinite रख दो यहाँ पे infinite plus half यानि infinite और यह constant है constant की limit constant 10 inverse half ओके यह pi by 2 हो जाएगा pi by 2 minus 10 inverse half pi by 2 minus 10 inverse half यानि cot inverse half और cot inverse half यानि 10 inverse 2 copy ओके student next question discuss करता है next question है summation यहाँ यहाँ पे n is equal to 1 2 या फिर r is equal to 1 2 and 10 inverse 4r upon r rest to 4 minus 2 r square plus 2 ओके यह दोनों same ही होता है इन लोगों ने direct infinite तक equation में दिया था मैंने n tends to infinite करके लग दिया अब यहाँ पे आप लोग 1 set कर दो पहले तो ओके limit n tends to infinite r is equal to 1 to n 10 inverse 4r 2 को लिखो 1 plus 1 यहाँ पे होगा r rest to 4 minus 2r square plus 1 ok limit n tends to infinite summation r is equal to 1 to n 10 inverse 4r upon 1 plus r square minus 1 ka all square limit n tends to infinite r is equal to 1 to n 10 inverse 4r upon 1 plus r square minus 1 यहाँ पे r minus 1 r plus 1 और दोनों ka square होगा ok limit n tends to infinite summation r is equal to 1 to n 10 inverse r plus 1 ka square minus r minus 1 ka square 1 plus r minus 1 ka all square r plus 1 ka square ok check कर लेना आप लोग क्या होगा यहाँ पे limit n tends to infinite यहाँ पे first term r square r square cancel last term 1 1 cancel middle term 2 r यहाँ पे minus 2 r minus minus plus 4 r आजाएगा ok r is equal to 1 to n 10 inverse r plus 1 ka all square minus 10 inverse r minus 1 ka all square ok अब summation remove कर दो limit n tends to infinite ok पहले 1 रख दो यहाँ 10 inverse 4 minus 10 inverse 0 ok फिर 2 रख दो 10 inverse 9 minus 10 inverse 1 फिर 3 रख दो 10 inverse 16 minus 10 inverse 4 plus up to 10 inverse n plus 1 ka all square minus 10 inverse n minus 1 ka all square ok एक इसके जस्ट पहले का term लिखो 10 inverse n minus 1 ka all square r की जगा पे n minus 1 यहाँ पे 10 inverse n minus 2 ka all square ok यहाँ से 0 cancel नहीं होगा 1 cancel नहीं होगा starting होगी 4 से ok देखो यहाँ पे आगे से 2 terms cancel नहीं हो रहे तो last से भी 2 terms cancel नहीं होगे सबसे smallest 2 terms और सबसे largest 2 terms वो cancel नहीं होगे जैसे जैसे कि यह 10 inverse n plus 1 का all square minus 10 inverse n minus 1 का all square और n minus 1 रखने पर यहाँ पे n आएगा ok n minus 1 n और यहाँ पे n minus 1 होगा ok यानि यह दोनो terms cancel नहीं होगे largest 2 terms यानि limit n tends to infinite यहाँ से कौन से cancel नहीं होगे 10 inverse n square plus 10 inverse n plus 1 का all square minus 10 inverse 0 minus 10 inverse 1 ok limit remove 10 inverse infinite plus 10 inverse infinite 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 का square infinite होगा minus 10 inverse 0 minus 10 inverse 1 ok 10 inverse infinite होगा pi by 2 यह भी pi by 2 minus 0 minus pi by 4 3 pi by 4 copy 0 0 झाल झाल